नमस्कार, जय हिंद। सैनिक समाचार इंडिया में आपका स्वागत है। पेंशनर्स को PCDA sparsh से आया एक पत्र, जिसमें बात कही गई है आपके मैनेज Profile की, जिसमें बात कही गई है नेम चेंज इन आधार, और जिसमें बात की गई है इनकरेक्ट नेम इन PPO, और फाइनली आधार कार्ड और PPO में नाम Mismatch है तो क्या करना है। आइए उस लेटर को समझते हैं कि PCDA ने पेंशनर को क्या जवाब दिया है। केरला के श्री कुमार के के जी एक्स सर्विसमैन है, इन्होंने सीपी ग्राम पर अपने sparsh Profile को लेकर कंप्लेंट डाली और उसका जवाब PCDA sparsh ने 23 दिसंबर 2022 को इनको दिया है। इसका सब्जेक्ट देखेंगे तो आप समझेंगे regarding problems being faced by ex serviceman and their families. इनके द्वारा सीपी ग्राम्स पर सभी एक्स सर्विसमैन के लिए एक कॉमन मुद्दा उठाया। उसका जो जवाब आया है वो आप बड़े ध्यानपूर्वक समझें, ये आपके भी काम का हो सकता है। सबसे पहले PCDA ने कहा data migration is not being done on the basis of Aadhaar and mobile number only. यानी आपका जो पेंशन डाटा का माइग्रेशन बैंकों से sparsh में हो रहा है वो केवल और केवल आपके आधार नंबर और मोबाइल नंबर पर आधारित नहीं है। Service particulars are taken from sanctioning authority and payment details from paying agencies. जो मोबाइल नंबर और आधार नंबर के साथ साथ जो आपके सर्विस पर्टिकुलर्स है वो आपकी सैंक्शनिंग एजेंसी से लिए जाते हैं और जो पेमेंट डिटेल्स है वो आपकी पेमेंट एजेंसी से लिए जाते हैं। यानी ये बैंक है या सीपीपीसी है या पीडीए है, उससे आपके पेमेंट की डिटेल ली जाती है, उसके बाद आपका माइग्रेशन किया जाता है। साथ ही साथ जो आधार नंबर, पैन नंबर और मोबाइल नंबर है वो भी आपके पेंशन डिसबर्सिंग एजेंसी से लिए जाते हैं, तभी आपका sparsh का माइग्रेशन कंप्लीट होता है। नेक्स्ट पैरा में आप समझिए, if name of pensioner in data sheet oblique PPO doesn't match with that of in service book, the same may be corrected through data correction from record office oblique head of office और through profile management option from their sparsh portal account और सर्विस सेंटर। इन्होंने PCDA से पूछा था कि यदि किसी पेंशनर का PPO और जो डाटा शीट sparsh में बनती है उसके अंदर नाम इनकरेक्ट है तो उसको करेक्ट कैसे करवाना है। तो PCDA ने बताया कि यदि आपका नाम डाटा शीट या PPO में गलत है जो कि आपकी सर्विस बुक से मैच नहीं कर रहा है, तो आप अपना नाम रिकॉर्ड ऑफिस या HO के थ्रू करेक्ट करवा सकते हैं, या फिर आप sparsh में लॉगिन करके मैनेज Profile ऑप्शन के जरिए करेक्ट कर सकते हैं। इसके अलावा एक ऑप्शन और बताया कि आप सर्विस सेंटर में जाके भी अपना सही नाम करवा सकते हैं।
If pensioners name is correct in data sheet oblique PPO but doesn't match with that of Aadhaar card and Aadhaar number is already available in data sheet, then there is no need to change name in Aadhaar card. Pensioner can still submit Jeevan Pramaan successfully. यहाँ पे बड़ी बात PCDA sparsh द्वारा कही गई है कि यदि आपका नाम आपके data sheet, PPO, discharge book और सीट रोल में बिल्कुल सही है, लेकिन आपका नाम आधार कार्ड में गलत है या आधार कार्ड में जो नाम है वो आपके PPO के साथ में मैच नहीं कर रहा है, और यदि आपके sparsh के Profile में आधार कार्ड नंबर पहले से अवेलेबल है, फीड किया हुआ है, तो आपको कुछ भी करने की आवश्यकता नहीं है। आपका आधार नंबर sparsh के Profile में अपडेट है, इसलिए आपका जीवन प्रमाण डिजिटली तरीके से सक्सेसफुल सबमिट हो जाएगा। तो साथियों, यहाँ पे बड़ी बात निकल के आई है कि यदि आपका sparsh Profile में आधार नंबर अपडेट PCDA द्वारा कर दिया जाता है तो आपको कुछ भी करने की जरूरत नहीं है। चाहे आपका आधार कार्ड में नाम गलत भी हो, आपके PPO के साथ में मैच नहीं कर रहा हो, तो भी आपका digital life certificate PCDA Sparsh द्वारा एक्सेप्ट कर लिया जाएगा। लेकिन आप सभी ने देखा होगा कि PCDA द्वारा आपका आधार नंबर और पैन कार्ड नंबर आपके sparsh के Profile में अपडेट नहीं किया जाता है, वो आपको खुद को करना पड़ता है। और यदि sparsh के Profile में जो नाम है और जो आधार कार्ड के ऊपर नाम है उसमें यदि कोई Mismatch होता है या गलत होता है नाम आधार कार्ड या PPO में दोनों में मैच नहीं कर रहा होता है, तो आपको आधार Demographic validation failed की समस्या आती है। उसके लिए आपको कहीं एक जगह पे नाम और जेंडर चेंज करवाना पड़ता है, यानी दोनों में सही करवाना पड़ता है, तभी आपका आधार Demographic validation सक्सेसफुल होता है। नहीं तो आपका वहां पे आधार नंबर अपडेट होगा ही नहीं। आधार नंबर अपडेट नहीं होगा तो डिजिटल Life Certificate भी आपका आप sparsh पोर्टल के जरिए या फिर बाहर जाके जीवन प्रमाण के पोर्टल से डिजिटली मोड से जब जमा करोगे तो वो आपके sparsh के Profile में अपडेट नहीं होगा। तो क्लियर क्लियर यहाँ पे जो मुद्दा ये है कि आपको अपने sparsh के Profile में सिर्फ और सिर्फ आधार कार्ड नंबर के जरिए ही आपका आधार नंबर अपडेट करने का ऑप्शन दिया जाना चाहिए और उसमें नाम को इग्नोर कर दिया जाना चाहिए। क्योंकि साथियों, यदि जब तक आधार Demographic validation failed की समस्या आती रहेगी तब तक sparsh के Profile में आधार नंबर अपडेट नहीं होगा, और नहीं होगा तो फिर ये डिजिटल Life Certificate जमा करने का ऑप्शन भी किसी भी पेंशनर के पास अवेलेबल नहीं हो पाएगा।
साथ ही मैं आपको बता दूं कि पोस्ट 2016 पेंशनर्स का जब sparsh में माइग्रेशन किया जा रहा था तब ये समस्या अवेलेबल नहीं थी। उस समय कोई आधार Demographic validation fail की समस्या नहीं आ रही थी, चाहे आधार में कुछ भी नाम हो, सिर्फ और सिर्फ sparsh के Profile में आधार नंबर अपडेट करना होता था और सक्सेसफुली आधार नंबर अपडेट हो भी जाता था। लेकिन यहाँ पे ध्यान रखने वाली एक बात कि sparsh के Profile में आप नंबर एक ही बार एडिट और अपडेट कर सकते हो, उसके बाद आपको ऑप्शन वहाँ पे नहीं मिलेगा। तो साथियों, इस प्रकार मैंने आपको इस लेटर के पूरे कंटेंट को समझाया। यदि आपको जानकारी अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। चैनल को आपने अभी तक Subscribe नहीं किया है या फिर आज आप पहली बार विजिट कर रहे हो तो आप Subscribe करके बेल आइकन को प्रेस करते हुए ऑल पे क्लिक कर सकते हैं ता-, ताकि आप आपके वेलफेयर और पेंशन से जुड़ी हुई तमाम खबरों के साथ में अपडेट रहे। इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में आपसे जुड़ी हुई एक और जानकारी के साथ। तब तक के लिए Jai Hind, जय भारत, वंदे मातरम।